So best action camera in India 2023। देखो यार, अगर आपका 10,000 से लेकर 50,000 रुपीस तक का बजट है एंड इस प्राइस रेंज में आप कोई बढ़िया सा action camera ढूंढ रहे हैं, then इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि यहाँ पे हमने 10,000 से लेकर 50,000 रुपीस तक की प्राइस रेंज में आने वाले India's best top 7 action cameras को लिया है, जो कि ट्रस्ट मी ये आपके सारे के सारे features को फुलफिल करते हैं। कुछ यहाँ पे आपको सिंपल action cameras and कुछ यहाँ पे आपको 360 action cameras देखने को मिलते हैं। सारे के सारे कैमराज वेल नोन ब्रांड के साथ में हैवी एबीएस बिल्ड में देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको large wide angle shots, back and front both side dual touch screen, 5K 60 FPS and 4K 120 FPS recording, waterproof up to 30 metre, 10 bit HDR movie mode जैसे और भी कई सारे यहाँ पे आपको एडवांस features देखने को मिल जाएंगे। सो वीडियो में एंड तक बने रहना। इन्हें काफी डीप research के बाद इस लिस्ट में लिया गया है। एंड मोस्ट इंपोर्टेंट, अगर आप इन action cameras को ऑफर्स में ट्राई करते हैं तो ये आपको और भी कम प्राइस में मिल सकते हैं। मैंने सभी की बेस्ट बाई लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप इन्हें इजीली चेकआउट कर सकते हैं। सो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस सब्सक्राइब कर दीजिए, यहाँ पे आपको ऐसी ही और वीडियोस देखने को मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। वेल लिस्ट में एट नंबर 7 पे आने वाला action camera आपको डिजिटेक की तरफ से Digitek GoCAM देखने को मिलता है। गाइस ये action camera स्पेशली उन लोगों के लिए है जो कि as a beginner 10,000 rupees तक की प्राइस रेंज में बढ़िया सा action camera ढूंढ रहे हैं, then वो लोग इसे डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हैवी एबीएस बिल्ड के साथ में यहाँ पे आपको अपर साइड में button controls and dual back and front touch screen देखने को मिल जाती है, जिसकी साइज बैक वाले की 2 इंचेस एंड फ्रंट वाले की 1.3 इंचेस की देखने को मिलती है। features में यहाँ पे आपको 150 degree wide angle shot, 6 axis gyro stabilization, 2.5 mm external mic support, 100 feet waterproof with waterproof case, two 1350 mAh lithium ion battery, जिसमें आपको अच्छा खासा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। एंड इसी के साथ में यहाँ पे आपको कई सारी किट एसेसरीज देखने को मिलती है, जिसमें handle bar mount, back clip, buckle mount, universal screw adapter, helmet mount, adhesive tapes, micro USB cable, bandage, 2 lithium ion batteries, waterproof case जैसी एसेसरीज यहाँ पे आपको साथ में देखने को मिलती है। ये action camera 5 की रिकॉर्डिंग 30 FPS, 4K 60 FPS and 1080p 120 FPS तक रिकॉर्ड करता है। सो ये भी यहाँ पे काफी बढ़िया है। अब बात करें इसकी प्राइस की, तो ये आपको फिलहाल 9600 रुपीज में अमेज़न पे देखने को मिल रहा है। सो गाइस इसकी प्राइस काफी ज्यादा फ्लक्चुएट होती रहती है, सो इस बात का आप ध्यान रखें। एंड फिलहाल इसकी प्राइस ड्रॉप हो चुकी है, सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं।
इस लिस्ट में एट नंबर सिक्स पे आने वाला action camera आपको SJCAM की तरफ से SJCAM C300 देखने को मिलता है। कई सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में ये भी काफी पावरफुल action camera है। मतलब इस एक्शन कैमरे को आप एज अ व्लॉगिंग कैमरा भी यूज में ले सकते हैं। आप देख सकते हैं काफी प्रीमियम हैवी एबीएस बिल्ड के साथ में यहाँ पे आपको टू बैटरीज देखने को मिल जाती है। मतलब दोनों में ही आपको डुअल स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि इसे काफी यूनिक बनाती है। एक यहाँ पे आपको वन थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है एंड दूसरी यहाँ पे आपको ट्वेंटी एट हंड्रेड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि अच्छी खासी ग्रिप के साथ में आती है। features में यहाँ पे आपको four K thirty F P S, twenty megapixel camera, six S gyro stabilization, one point thirty three inch dual touch screen, five G WiFi, super night vision, thirty metre waterproof, live streaming, one fifty four large wide angle shots जैसे और भी कई सारे features यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। सबसे बड़ी बात जो इसमें इंटरनल माइक दिया हुआ है, वहाँ पे आपको एक नॉइज कैंसिलेशन फीचर भी देखने को मिलता है, जो कि आउटडोर में वीडियो वगैरह शूट करते टाइम काफी हेल्पफुल होता है। एसेसरीज में यहाँ पे आपको waterproof case, frame mount, back clip, type C cable, base screw, helmet mount, three stickers, wiping cloth जैसी और भी कई सारी एसेसरीज यहाँ पे आपको साथ में देखने को मिलती है। इसके अलावा वारंटी यहाँ पे आपको वन ईयर तक की देखने को मिलती है। बात करें इसकी प्राइस की तो ये आपको फिलहाल फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अमेज़न पे देखने को मिल रहा है। सो गाइस, ये action camera स्पेशली उन लोगों के लिए है जो कि एज अ Beginner कोई भी कंटेंट क्रिएटिंग करना चाहते हैं, लाइक उनको व्लॉगिंग, मोटर व्लॉगिंग, राइडिंग जैसे और भी कई सारी वीडियोस बनाने हैं, देन वो लोग फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में इसे कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है, जो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में काफी बड़ी बात है। मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। एट नंबर फाइव पे आने वाला action camera आपको GoPro की तरफ से GoPro HERO11 Black Mini देखने को मिलता है। इस लिस्ट में आपको GoPro 11 के दो कैमरास देखने को मिल जाएंगे। मतलब एक आता है GoPro HERO 11 एंड दूसरा आता है GoPro HERO11 Black Mini। इन दोनों में सबसे ज्यादा डिफरेंस इसकी प्राइस एंड डिस्प्ले में है। मतलब अगर आपका थर्टी थाउजेंड रुपीज तक का बजट है एंड आपको कोई बढ़िया सा GoPro action camera लेना है, देन आप GoPro HERO11 Black Mini की तरफ जा सकते हैं। एंड अगर आपका फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक का बजट हो, फिर आप GoPro 11 की तरफ जा सकते हैं। दोनों में major difference display and price का है। मतलब GoPro 11 में आपको डुअल स्क्रीन देखने को मिल जाती है एंड GoPro 11 Black Mini में आपको स्क्रीन देखने को नहीं मिलती। सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन का फर्क है, बाकी सारे के सारे features यहाँ पे आपको एकदम सेम देखने को मिलते हैं। features में यहाँ पे आपको 5.3 के recording 60 FPS, ultra HD video mode, 24 megapixel camera, image sensor, live streaming, gyro stabilization, hyper smooth resolution, many creative shooting options, ISO range, exposure, temperature, slow motion जैसे और भी ढेर सारे features यहाँ पे आपको साथ में देखने को मिलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इसका बिल्ड भी काफी हैवी एबीएस बिल्ड के साथ में देखने को मिल जाता है, जो कि इसे और ज्यादा प्रीमियम बनाता है। अब बात करें इसकी प्राइस की तो हीरो 11 ब्लैक मिनी आपको फिलहाल thirty two thousand five hundred rupees तक के आसपास मिल जाता है एंड हीरो 11 फिलहाल आपको फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में देखने को मिलता है। सो गाइस अगर आपको डिस्प्ले से प्रॉब्लम ना हो देन आप GoPro 11 Black Mini की तरफ जा सकते हैं, जो कि आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज तक के आसपास मिल जाता है एंड आपको डुअल स्क्रीन चाहिए देन आप GoPro 11 की तरफ जा सकते हैं। दोनों ही अपनी अपनी प्राइस पॉइंट पे बेस्ट है। मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहां से जाके आप इन्हें इजीली चेकआउट कर सकते हैं। So here comes the fourth one, जो कि इंस्टा की तरफ से Insta360 GO 3 देखने को मिलता है। गाइस ये भी एक न्यूली लॉन्च्ड action camera है जो कि specially vloggers and film making के लिए बना है। मतलब ये कैमरा वर्ल्ड का सबसे ज्यादा स्मॉलेस्ट action camera है। इसे आप कहीं पे भी माउंट कर सकते हैं। इसका ऑल ओवर वेट अराउंड 35 ग्राम्स का है एंड जो साथ में इसका जो केस देखने को मिलता है उसकी हेल्प से यहाँ पे आप कंटिन्यूसली 170 मिनट तक इजीली वीडियोज वगैरह शूट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं काफी लाइट वेट स्लिम बॉडी के साथ में यहाँ पे आपको एक फ्लिपेबल 2 इंच की स्क्रीन देखने को मिल जाती है जो कि टोटली टच कंट्रोल्स के साथ में आती है। इसके अलावा features में यहाँ पे आपको portable and versatile 2.7 के video, hassle free, mount anywhere options, inbuilt stabilization, multifunctional action port, waterproof travel, 2.7 के videos, ultra wide angle shot जैसे और भी कई सारे features यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। प्राइस की बात करें तो ये action camera आपको फिलहाल फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अमेज़न पे देखने को मिल रहा है एंड अगर आप इसे ऑफर्स में ट्राई करें तो हो सकता है ये आपको और भी कम प्राइस में मिल सके। सो गाइस फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अगर आपको एक smallest light weight action camera लेना है जिसे आप कहीं पे भी माउंट कर सके देन इस एक्शन कैमरे को आप डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे के सारे features देखने को मिल जाते हैं जो कि एक कंटेंट क्रिएटर के लिए काफी जरूरी है। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। अभी इस लिस्ट में एट नंबर 3 पे आने वाला action camera आपको अगेन इंस्टा की तरफ से Insta360 X3 देखने को मिलता है। अभी गाइस ये action camera पहले वाले से काफी बढ़िया action camera है। मतलब कंपेयर करें उसके वीडियो फुटेजेस से देन यहाँ पे आपको उसके कंपेरिजन में काफी बढ़िया वाइड एंगल शॉट्स एंड काफी स्मूथ वीडियोस यहाँ पे निकल के आती है। आपको पता है वो एक छोटा सा action camera है एंड उसका लेंस भी काफी छोटा है एंड यहाँ पे Insta360 X3 में काफी बड़ा लेंस देखने को मिलता है जो कि उसके कंपेरिजन में एच डी आर वीडियो फुटेजेस आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक 360 features जो कि ऑलमोस्ट आपके सारे के सारे 360 एरियाज को कवर करता है। Features में यहाँ पे आपको 5.7 के videos, 72 megapixel camera, 4K single lens mode, IPX8 waterproof, smooth touch screen button controls, 178 degree large wide angle shots जैसे और भी कई सारे यहाँ पे आपको features देखने को मिल जाते हैं। इसका ऑल ओवर वेट अराउंड 180 ग्राम्स का है। अब बात करें इसकी प्राइस की तो ये आपको फिलहाल 46,500 रुपीज में अमेज़न पे देखने को मिल जाएगा। बाकी अगर आपका बजट कम हो तो आप इसे ऑफर्स में ट्राई करें, ये आपको इससे काफी कम प्राइस रेंज में देखने को मिल जाएगा। सो गाइस 45,000 रुपीज तक की प्राइस रेंज में अगर आपको एक 360 action camera लेना है देन आप इसे डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। इस प्राइस रेंज में ये बेस्ट 360 action camera है। बाकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं।
वेल लिस्ट में एट नंबर टू पे आने वाला action camera आपको DJI की तरफ से DJI Osmo Action 4 देखने को मिलता है। गाइस ये action camera भी न्यूली लॉन्च्ड 4K action camera है, जो कि लिस्ट का सेकंड best action camera है। मतलब यहाँ पे ये action camera 4 की रिकॉर्डिंग 120 FPS तक रिकॉर्ड करता है, जो कि फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में काफी बड़ी बात है। आप देख सकते हैं काफी rough and tough ABS build के साथ में इसकी डिजाइन बनाई गई है, जो कि इसे और ज्यादा प्रीमियम बनाती है। इसके अलावा features में यहाँ पे आपको premium high image quality without distortion, low light clarity, magnetic quick release, 360 horizon, 1.3 inch dual touch screen, 10 bit and D log M colour performance, जो कि काफी बढ़िया फुटेजेस आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा 155 degree ultra wide angle shots, magnetic quick release, native vertical videos, 360 horizon steady, 2.5 hours long lasting battery, fast charging, crispy audio, noise reduction जैसे और भी ढेर सारे features यहाँ पे आपको साथ में देखने को मिलते हैं। इसका ऑल ओवर वेट अराउंड 240 ग्राम्स का है। एंड अब बात करें इसकी प्राइस की, तो ये आपको फिलहाल फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अमेजन पे देखने को मिल रहा है। अगेन अगर आपका बजट थोड़ा कम हो देन आप इसे ऑफर्स में ट्राई कर सकते हैं, ये आपको और भी कम प्राइस में मिल सकता है। सो गाइस फोर्टी थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अगर आपको एक प्रीमियम हैवी ड्यूटी वर्क के लिए अच्छा सा action camera लेना है देन आप इसे डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपको फोर के वन ट्वेंटी एफ पी एस तक रिकॉर्ड करने को मिल रहा है, ये यहाँ पे काफी बड़ी बात है। बाकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वहां से जाके आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस लास्ट नंबर वन पे आने वाला action camera आपको GoPro की तरफ से GoPro HERO12 देखने को मिलता है। ये भी एक रिसेंटली लॉन्च action camera है, जो कि अब तक मैंने जितने भी action cameras बताए हैं उन सभी को ये बीट करता है। आप देख सकते हैं काफी प्रीमियम हैवी एबीएस बिल्ड के साथ में यहाँ पे आपको डुअल स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि टच स्क्रीन कंट्रोल्स के साथ में आती है। इसके अलावा ये action camera 5.3 की रिकॉर्डिंग एट 60 एफपीएस तक करता है, जो कि काफी स्मूथ वाइडर वीडियो फुटेजेस आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा hyper smooth 6.0, auto boost, 1080p live streaming, long lasting enduro battery, जिसमें आपको कंटिन्यूअसली 2.5 आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिलता है। इसके अलावा हाई डायनेमिक रेंज, 4 की recording, HDR mode, night light and low light functions, extra large wide angle shots जैसे और भी कई सारे यहाँ पे आपको features देखने को मिलते हैं। बाकी प्राइस की बात करें तो ये आपको फिलहाल फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज में अमेजन पे देखने को मिल रहा है। एंड अगेन अगर आप इसे ऑफर्स में ट्राई करें तो ये आपको और भी कम प्राइस में मिल सकता है। सो गाइस फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज तक की प्राइस रेंज में अगर आपको एक बढ़िया सा पावरफुल action camera लेना है जिसमें आप 5.3 की रिकॉर्डिंग 60 एफपीएस तक रिकॉर्ड कर सके देन गाइस आप इसे डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। ये एक newly launched latest GoPro HERO12 है, जिसमें आपको इस प्राइस रेंज में काफी कुछ चेंजेस देखने को मिल जाता है। बाकी ऐसा नहीं है कि लिस्ट में मैंने जितने भी action cameras बताए हैं वो अच्छे नहीं है, वो भी अपने अपनी प्राइस पॉइंट पे बेस्ट है। इन सारे action cameras को काफी डीप research के बाद लिया गया है। सो मैंने सभी की बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, वहां से जाके आप अपनी नीड के हिसाब से इन्हें परचेज कर सकते हैं।
वेल action camera खरीदने का अगर आपका कोई डिफरेंट क्राइटेरिया हो तो आप हमारी प्लेलिस्ट को जाके चेक कर सकते हैं। वहाँ पे आपको अलग अलग प्राइसिंग्स के हिसाब से अलग अलग action cameras देखने को मिल जाएंगे। बाकी गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं किसी नई वीडियो में ऐसे ही किसी नए टॉपिक के साथ में।